टॉप फोर बेस्ट फोन अंडर 14,000 रुपीज दोस्तों क्या आप भी आज के समय पर अपने लेक परिफेक्ट पॉन ढूंड रहे हैं जहां पर आपको अच्छी खासी क्यामरा परफॉर्मिस मिल जाए गेमिंग वगेरा के लिए अच्छा खासा चिपसेट लगा हो और तो और देखने में फोन काफी अच्छा हो, लाइट वेट हो और साथ ही साथ अच्छे खासे 5G बैंड को सपोर्ट करता हो तो दोस्तों ये वीडियो एंड तक जरूर देखेगा क्योंकि हम आपके लेकर आचुके हैं ऐसे ही चार स्मार्टपोन और साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और घंटी बटन को ज़रूर दबार दिजेगा तो चले शुरू करते हैं मेरा नामे राम और गैजट न्यूज जिंदी पे आप सभी का स्वागत है तो शुरू करते हैं इस लिस्ट को और सबसे पहले हम बात करते हैं उन्हीं यूजर्स की जिनका बजट थोड़ सका हम है लेकिन उन्हें एक अच्छा और फ्यूचरिस्टिक 5G फोन लेना है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं वीवोकार T2X अच्छरिस्ट भी रिसेंट्री राउंच के आगया और ये स्मार्टफोन भी लुक के मामले में काफी कमाल का है ये फोन भी पूरी तरह से प्लास्टिक बिल्ड पर बना हुआ है पर बिल्ड और डिजाइन के मामले में आपको यहाँ पर भी कोई शिकायत नहीं आती वैसे ये फोन भी 8.1 mm की थीकनेस और 184 ग्रैम के साथ में आता है तो लाइट विड और स्लिम भी है चली बात करते अब डिस्प्ले की तो इस फोन के अदर आपको मिलती है 6.58 इंचेस की Full HD प्लस वाली IPS LCD वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले साथी साथ पैंडा ग्लास का आपको यहाँ पर सपोर्ट दिया गया है 650 इंट्स की ब्राइटने से इंडोर और आउट्डोर में आपको यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आती है यहाँ पर काफ हाँ यहाँ पर यहाँ पर एक मैक्रो सेंसर दिया गया सेलफी की बात करें तो 8 meدا पीक्सल का आपको यहाँ पर सेलफी सेंसर मिल जाता है और यहाँ पर भी आपको काफी different modes वागर्णा देखने को मिल जाते है वैसे अच्छी बात है कि daylight में और low light दोनों में ये smartphone काफी अच्छा perform भी कर लेता है वहीं पर वीडियो output की बात करें तो front और back दोनों ही camera से आप यापर full HD की video record कर सकते हैं अब 230 fps तो चलिए दिस्तों आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आप यहाँ पर performance की तो इस phone के अंदर आपको यहाँ पर मिलता है latest 7NM based media tech का Dimensity 6020 का chipset जहाँ पर आपको Amali G57 MC2 का GPU दिया गया है और यह smartphone on 2 पर लगबग 3 से सबा 3 लाग के आसपार score करता है इसका मतलब आपको यहाँ पर performance अच्छी मिल जाती है वैसे आप यहाँ पर काफी अच्छी gaming भी कर सकते हैं साथ ही साथ दूस्तों यहाँ पर आपको LPDDR4S की RAM और UFS 2.2 का storage भी दिया गया है तो performance में आपको यहाँ पर कोई दिख करती है वैसे अगर पार उसकी बात करें तो बैक साइड बे 5,000 मेच की बैटरी और 18 वोर्ट की charging का support जिया गया है charger box के अंदर और charging के लिए Type-C वाली port आपको मिल जाती है वहीं पर कुछ other features की बात कर लें तो side mounted fingerprint sensor, 3.5 mm का jack, single bottom firing speakers, triple card का option और यह smartphone भी latest Android 13 पर आता है तो यह अच्छी बात है रही बात 5G bands की गाईज तो अभी तक यह confirm तो नहीं हो पाया लेकिन यहाँ पर possibly दोनों 5G band का आपको यहाँ पर support मिल जाता है तो यह अच्छी बात है आईगू का Z6 Lite 5G आपको design के माम में काफी अच्छा मिल जाता है हलाकि plastic build पर बना हुआ है तो build quality भी आपको यहाँ पर काफी अच्छी मिल जाती है डिस्पले की बात करें तो इस phone के अंदर आपको 6.58 इंचेस की full HD plus वाली IPS LCD पैनल 500 nits की आपको यहाँ पर brightness मिल जाती है 120 Hz की high refresh rate और 240 Hz की आपको यहाँ पर touch sampling rate मिलती है तो display quality आपको यहाँ पर अच्छी मिलती है हलाकि water drop notch आपको यहाँ पर मिलता है वही पर camera's की बात करें तो back side में आपको यहाँ पर मिलते हैं दो camera जहाँ पर main camera लगवा 50 megapixel का, 2 megapixel का macro, 8 megapixel का आपको यहाँ पर selfie snap पर दिया गया camera setup phone का यहाँ पर ठीक है लेकिन image output अच्छे मिल जाते हैं वहीं पर video output की बात करें तो back or front दोनों ही camera से आप यहाँ पर full HD की video recording कर सकते है up to 30 fps चलिए performance की बात कर लेते हैं तो यह smartphone आपको मिलता है latest snapdragon 4 Gen 1 chipset के साथ में और दोस्तों यह chipset बना हुआ है 610M की fabrication पर साथ ही phone के अंदर आपको यहाँ पर एक अच्छा खासा liquid cooling chamber भी मिल जाता है रही बात और तो यह smartphone तीन लाग पच्छासी जार के आसपास score कर जाता है जो कि यह budget के अंदर देखेंगे तो काफी अच्छे score है तो performance में आपको यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आती है वैसे इस phone के अंदर आपको LPDDR4 XT RAM और UFS 2.2 अलग storage भी मिल जाता है तो चलिए अब बात कर लेते हैं smartphone के powerhouse की back side में आपको यहाँ पर 5000 mAh की battery मिलती है 18W की charging का support मिलता है लेकिन charger आपको box के इंदर नहीं मिलेगा और charging के ले type C वाली port दी गई है वहीं पर phone के कुछ extra features की बात कर लें तो यहाँ पर आपको मिलता है side mounted fingerprint sensor, 3.5 mm का jack, single bottom filing speakers, hybrid card का option और यह phone भी आता है latest android 12 पर और बहुत ही जल्ल आपको यहाँ पर android 13 भी देखने को मिल जाएगा तो देखा जाए तो यह भी phone अच्छा है लेकिन याद रखेगा कि आपको यहाँ पर सिर्फ दो ही 5G बैंड का support मिलता है बात कर लें pricing की तो 4GB RAM और 64GB storage के लिए आपको देने होंगे 13,999 रुपए पर bank conference के साथ में यह phone आपको 13,000 रुपए की price पर मिल जाता है बात करते हैं आप उनी users की जिनने इस budget के अंदर एक non-Chinese phone लेना है साथ साथ उन्हें अच्छी performance और एक futuristic याने की अच्छे 5G बैंड वाला phone लेना है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं Samsung का Galaxy A14 5G Recently Samsung की तरफ से launch किया गया है और बात करें इस phone की तो यह phone आपको plastic build पर मिल जाता है और दोस्तो build quality और design दोनों ही phone के यहाँ पर बहुत अच्छे दिये गया है डिस्प्ले की बात करें तो फोन के अंदर आपको मिलती ही 6.6 inches की Full HD Plus वाली PLS LCD पैनल कॉर्णी गोरिय लगला spy का protection मिल जाता है अप्टू 500 नीट्स तकी brightness, 90 Hz की refresh rate और 180 Hz की test sampling rate तो डिस्प्ले क्वल्टी आपको यहाँ पर थोड़ी सी decent देखने को मिलेगी बात करते हैं आप यहाँ पर cameras की, तो back side में आपको यहाँ पर दो cameras मिल जाते हैं main camera 50 megapixel का, जो की F1.8 aperture के साथ में आता है साथ ही में 2 megapixel का आपको यहाँ पर एक macro shooter दिया गया है selfie की बात करें, तो आपको मिलता है 13 megapixel का selfie snapper तो camera setup phone का यहाँ पर decent है, आउटपूट की बात करें भाई तो daylight में आपको यहाँ पर photos में कोई शिकायत नहीं आने वाली है साथ ही साथ अगर हम बात करें video output की, तो front और back दोनों ही camera से आप यहाँ पर full HD की video record कर सकते हैं अप टू 30 fps, चलिए performance की बात करते हैं दोस्तों तो इस phone के अधर आपको 5NM Base Exynos का 1330 का chipset देखने को मिल जाता है वैसे दोस्तों आपको बता दू कि यह chipset है, यह competitor है Qualcomm Snapdragon 695 का जो कि आपको यहाँ पर overall CPU performance में थोड़ा सा better देखने को मिलता है, हाला कि gaming आपको यहाँ पर उतनी अच्छी नहीं करा सकता लेकिन आपको daily जो performance है, वो काफी अच्छी निकाल कर देता है साथी साथ LPDDR4X की RAM और EMC 5.1 वाला storage आपको यहाँ पर दिया गया है तो चलिए अब बात कर लेते हैं फोन के power house की, तो इस फोन के back side में 6000 image का बड़ा सा better आपको मिलता है और साथी साथ यह phone 25 watt की charging को सपोर्ट करता है, हाला कि दोस्तों box के अंदर आपको यहाँ पर charger देखने को नहीं मिलेगा साथी साथ charging के लिए type C वाली port भी मिल जाती है, तो overall battery तो अच्छी है, लेकिन charger box के अंदर होता, तो और साथ अच्छा होता कुछ other features की बात कर लें, तो यहाँ पर मिलता है, side mounted fingerprint sensor, 3.5 mm का jack, triple card का option, single bottom firing speakers, और तो और यह phone आता है latest Android 13 पर, लेकिन यहाँ पर आपको core edition देखने को मिलता है, पर overall software से आपको यहाँ पर कोई शिकायत नहीं आने वाली है, और हाँ guys, यह जो phone है, यह आपको लगपक सभी 5G बैंड के support के साथ में मिलता है, तो चलिए दोस्तों आप बात के लिए प्राइसिंग की, 4GB RAM और 123GB storage के लिए आपको normally pay करने पड़ेंगे 14,490 रुपे, बड़ दोस्तों bank offers पर यह phone आपको मिल रहा है, 12,990 रुपे की price पर, तो आप चाहें तो इसे भी checkout कर सकते हैं, तो हाल इन माने कि price point के इसाब से आपको best quality की performance देखने को मिलेगी, और यह smartphone यहाँ पर Infinix का 05G 2023 Edition, बात करें इस phone की guys, तो यह phone आपको पूरी तरह से plastic build पर मिल जाता है, और दोस्तों build quality और design दोनों ही phone के काफी कमाल के दिये गए, वही पर display की बात करें, तो phone के अंदर 6.78 इंचे test sampling rate आपको मिल जाती है, so display quality आपको यहाँ पर अच्छी दी गई है, चली बात करते हैं, camera's की, तो back side में आपको यहाँ पर triple cameras मिल जाते हैं, main camera 50 megapixel का, 2 का macro, 2 megapixel का depth, और 16 megapixel का selfie snapper, camera setup phone का यहाँ पर अच्छा है, daylight और साथ इसाथ दोस्तों low light में भी आपको यहाँ पर थोड का Dimensity 920 का chipset, जो कि दोस्तो 6NM की fabrication पर बना हुआ है, तो phone काफी कम गरम होता है, और साथ ही साथ आपको यहाँ पर एक अच्छा घसा liquid cooling chamber भी दिया गया है, वैसे दोस्तों यह smartphone आपको यहाँ पर लगबग 4,60,000 के आसपा स्कोर भी कर जाता है, so performance में आपको यहाँ पर शि कुछ other features की बात करें, तो side mounted fingerprint sensor, 3.5 mm का jack, single bottom firing speakers, triple card का option, और यह smartphone latest Android 12 पर आता है, और साथ ही साथ यह smartphone अब टू 12 5G band को support भी करता है, और तो और बात करें pricing की, तो 8 GB की physical, 5 GB की dynamic RAM, याने के 13 GB RAM, 128 GB storage के लिए normally आपको पे करने पढ़ेंगे 14,999 पर दोस्तों अभी आपको यहाँ पर bank coffers के साथ में यह smartphone मिल रहा है, सिर्फ और से 13,999 पर की कीमत पर, और इस price point के हिसाब से definitely one of the best performance oriented phone है, और तो और phone के camera's भी काफी अच्छे perform करते हैं, साथ ही साथ अच्छे खासे 5G bands भी आपको मिलते हैं, तो अगर आप एक futuristic smartphone ढूंड रहे थे, तो आप इस phone की तरह भी देख सकते हैं, तो दोस्तों यह थे वो 4 smartphone जहां पर आपको बहुत ही कमाल की specification, तगडे लेवल के camera's, अच्छी खासी performance वगरा मिल जाती है, तो आप चाहें तो इनमें से कोई भी smartphone चेक आउट कर सकते हैं, सभी के link हमने नीचे discussion box में दे रखें, तो चेक आउट जरूर कर ल पानरे बाद